Everyone, S P law academy में आप सभी का स्वागत है। हमारे चैनल को आपका ढेर सारा प्यार मिल रहा है। ये हमारी Hindu law की सीरीज़ चल रही है। अभी तक हमने ओल्ड Hindu law देखा था, अब हम Hindu एक्ट, मैरिज एक्ट की ओर जा रही है। तो Hindu Marriage एक्ट स्टार्ट करने से पहले हम समझेंगे कि मैरिज, हिंदू जो मैरिज है उसका नेचर क्या है। काफ़ी टाइम बच्चे कंफ्यूज रहते हैं और डायरेक्ट ही बोल देते हैं कि Hindu Marriage तो एक सैक्रामेंट है एंड मुस्लिम लॉ में जो मैरिज होती है वो कम्प्लीटली कॉन्ट्रैक्ट है। ठीक है, ऐसा नहीं है। आज हम इस कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझेंगे और आज यहीं पे क्लियर करेंगे। ठीक है, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नहीं हैं तो आप हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Nature of Hindu Marriage. Hindu में जो मैरिज होती है उसका नेचर क्या है, तो इसको हमने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से। बिफोर 1955, because उससे पहले एक्ट नहीं आया था। Then 1955 to 1976, because वो एक्ट आ चुका था। Then after 1976, क्योंकि इसके बाद अमेंडमेंट हो चुका था। अब हम देखते हैं कि क्या-क्या बातें हमने इसको इस तरह से क्यों देखा। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे बिफोर 1955, उससे पहले एक्ट नहीं था, कोडिफिकेशन नहीं था। तो क्या होता था मैरिज के टाइम पे, नो कंसेंट, कंसेंट नहीं ली जाती थी, ना लड़की की और ना लड़के की, माँ बाप तय करते थे और शादी होती थी। तो जो, और उनका दूसरा क्या मानना था कि marriages are made in the heaven, ऊपर से जोड़ियाँ बन के आती हैं और ये क्या होती हैं, परमानेंट यूनियन। ठीक है, दूसरा क्या होता है, ये परपेचुअल यूनियन होती है। परमानेंट यूनियन का मतलब इस जन्म के लिए, मतलब कि आपका डाइवोर्स जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं, ना तो होता था और ना ही वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करते थे। ठीक है, ये होता है परमानेंट, इस जन्म के लिए डाइवोर्स वाला कॉन्सेप्ट नहीं। और जो परपेचुअल वाला है वो बर्थ के बाद भी जो रीबर्थ होगा, बर्थ आफ्टर बर्थ कहते हैं ना कि सात जन्मों तक तुम्हारा ब-, रहूँगा, बंधन में बंधूँगा, such kind of marriage. Okay, ये तीन चार इसके क्या थे, एसेंशियल थे। तो हमने देखा बिफोर 1955 क्या था, इसलिए हमने कहा कि जो बिफोर 1955 मैरिजेस थी उनका क्या नेचर था, सैक्रामेंटल। कैसी थी, कंप्लीटली सैक्रामेंटल। ठीक है, अब हम देखते हैं 1955 जब हमारा कोडिफिकेशन हो गया हिंदू का, Hindu law कोडिफाई हो गया, तो हम देखेंगे अब उसमें क्या-क्या चेंजेस आए, क्या-क्या चीज़ें इंट्रोड्यूस की गई। तो सबसे पहले जो एज नहीं थी यहाँ पर एज फिक्स की गई। ओके, एज क्या फिक्स की गई, दुल्हन की, ब्राइड की 18 और जो ग्रूम है, दूल्हा है, उसकी 21 वर्ष फिक्स की गई। ठीक है, कंसेंट का कॉन्सेप्ट आया। ठीक है, सेक्शन 5 जो इंट्रोड्यूस हुआ है उसमें क्या है, कंसेंट की भी बात करते हैं कि कंसेंट कैसी होनी चाहिए, फ्री कंसेंट नहीं होनी, सॉरी कंसेंट आपकी कैसी नहीं होनी चाहिए, किसी चीज़ से इफ़ेक्टेड नहीं होनी चाहिए, फ्री होनी चाहिए। फिर आया रिचुअल्स को एसेंशियल कर दिया गया, जो रीति रिवाज थे जैसे कि सप्तपदी, सात फेरे का कॉन्सेप्ट, विदाई, इनको क्या कर दिया गया, एसेंशियल पॉइंट्स में डाल दिया गया बेयर एक्ट में। फिर और डाइवोर्स का जो क्लॉज था उसे इंट्रोड्यूस किया गया ताकि एक्सेप्शनल कंडीशन में क्या मिल सके, डाइवोर्स मिल सके। उसको कॉमन नहीं था कि आपको मिल जाएगा, लेकिन क्या था, एक्सेप्शनल कंडीशन में कंसेप्ट यूज इंट्रोड्यूस ही किया था उस टाइम। फिर आया, और अभी भी जो यहाँ पे परमानेंट थी, तो अभी भी 1955 के बाद भी अभी भी यहाँ पे क्या है, स्टिल परमानेंट यूनियन थी। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं, लेकिन कॉन्ट्रैक्चुअल एलिमेंट्स अब कुछ ऐड हो चुके थे। देखते हैं, सबसे पहले वॉइड मैरिज जैसा कॉन्सेप्ट आ गया था सेक्शन 11 में, वॉइडेबल मैरिज का भी कॉन्सेप्ट आ गया था सेक्शन 12 में, और डाइवोर्स का भी ग्राउंड इंक्लूड कर दिया गया था सेक्शन 13 के अंदर। और आरसीआर जिसे कहते हैं रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स, वो जुडिशियल सेपरेशन, ये सारे पॉइंट्स जो कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट के एलिमेंट अपने आप में रखते हैं, इन सबको क्या कर दिया गया, इंट्रोड्यूस कर दिया गया। और अब जो पहले सैक्रामेंटल हुआ करता था, और अब जब उसमें कॉन्ट्रैक्ट मिला देंगे, थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट मिलाया तो हमारे सैक्रामेंट क्या हुए, थोड़े से कम हुए, तो ये क्या बन गया अब उसका नेचर, क्वासी सैक्रामेंट। आप देखें पहले कम्प्लीटली सैक्रामेंट हुआ करता था और आफ्टर कोडिफिकेशन थोड़े से कॉन्ट्रैक्चुअल एलिमेंट्स आने के बाद क्या हो गया, क्वासी सैक्रामेंट हो गया। अब देखते हैं आफ्टर अमेंडमेंट क्या हुआ। आए 1976 में मेजर अमेंडमेंट हुए थे, उसके बाद क्रुएल्टी को डाइवोर्स का ग्राउंड इंट्रोड्यूस किया गया। और आप देखेंगे आज बहुत सारे जो ग्राउंड सॉरी डाइवोर्स होते हैं, अदर ग्राउंड को तो छोड़ दीजिए, लेप्रोसी और हिंदू नहीं है, बिकम है ना, तो ये सब ग्राउंड तो अब बहुत कम होते हैं, लेकिन जो क्रुएल्टी का ग्राउंड है वो इतना वास्ट हो गया है, इतना उसका एरिया इतना वाइड हो गया है, वाइड इंटरप्रिटेशन हो गया है कि मतलब ये मान लीजिए आप 85 या मोर देन 85% जो डाइवर्स हैं आज क्रुएल्टी के ग्राउंड पे होते हैं। आप इसको नैरो इंटरप्रिटेशन ना करें, मारपीट से संबंधित ना रखें क्रुएल्टी को, बाकी बहुत तरह की मेंटल, साइकोलॉजिकल, फिजिकल, है ना, बहुत तरह की क्रुएल्टी होती है। आ, कम से कम 20 तो लीडिंग केसेस हैं इसमें, डिफरेंट काइंड्स। ठीक है, अब हम देखेंगे क्रुएल्टी इंट्रोड्यूस किया गया डाइवोर्स का ग्राउंड, फिर म्यूचुअल जो डाइवोर्स था आपस में मिलकर, अब देखिए म्यूचुअल जहाँ वर्ड आ गया दैट मीन्स कॉन्ट्रैक्ट, ये तो साफ सी बात है, दोनों मिलकर अपनी कंसर्न दे रहे हैं। थर्टीन बी जो है सेक्शन वो क्या है, म्यूचुअल डाइवोर्स से रिलेटेड है, तो ये कॉन्ट्रैक्चुअल एलिमेंट्स आ रहे हैं कहीं ना कहीं। स्पेशल ग्राउंड्स थे किसके लिए, महिलाओं को स्पेशल ग्राउंड दिए गए कि आप इन चार ग्राउंड में क्या ले सकती हैं, अलग से डाइवोर्स ले सकती हैं। जैसे सोलह जो ग्राउंड है उसमें कॉमन तो है मैन और वुमेन दोनों के लिए कॉमन है, लेकिन चार स्पेशल किसके लिए दिए गए हैं, सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के लिए। अब आप देखते हैं फ्यूर सेक्रामेंट्स जो थे वो उनको सेरेमनी बना दिया गया। अब इसमें कॉन्ट्रैक्चुअल एलिमेंट्स तो ज़्यादा हो गए, बट सैक्रामेंटल एलिमेंट्स कितने हो गए, ओनली फ्यू, मतलब कि मान लीजिए दो या तीन, जैसे सप्तपदी, ठीक है।
और कोई कस्टम है तो वो ये, बाकी ज़्यादातर क्या आ गए तो अब सैक्रामेंट हो गए कम और कॉन्ट्रैक्ट हो गया ज़्यादा। लेकिन ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट कॉन्ट्रैक्ट है कि सप्तपदी कंपलसरी नहीं है, विदाई कंपलसरी नहीं है, ये सब नहीं, ये तो है, अभी भी है, अगर सात फेरे नहीं है तो according to Hindu marriage act, ठीक है, वो वैलिड मैरिज नहीं है अगर आपके कस्टम उसे अलाउ करते हैं तो, ठीक है, अगर कस्टम अलाउ करते हैं तो सात फेरे की भी कोई दिक्कत नहीं है, तीन चार पाँच जो भी है। अब आप देखते हैं यहाँ पे क्या हो गया, सैक्रामेंट्स कम हो गए और कॉन्ट्रैक्चुअल एलिमेंट ज़्यादा हो गए, इसीलिए अब क्या बन गया ये क्वासी कॉन्ट्रैक्चुअल। देख सकते हैं आप स्क्रीन पे। तो हम यहाँ से तीनों की स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। सबसे पहले 1955 में जब कोडिफिकेशन नहीं हुआ था उससे पहले क्या थी, कंप्लीटली सैक्रामेंटल नेचर था। देन आया क्वासी सैक्रामेंटल बिकॉज इसमें कुछ कॉन्ट्रैक्चुअल एलिमेंट्स इंट्रोड्यूस किए गए। देन उसके बाद अब जो सैक्रामेंट वाले नेचर के थे जो एलिमेंट्स वो बहुत कम रह गए, एक या दो, और कॉन्ट्रैक्ट वाले ज़्यादा हो गए, लेकिन अभी भी कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, इसलिए इसको क्या कहा गया, क्वासी कॉन्ट्रैक्चुअल। आई होप मैं आपको यहाँ पे समझा पाई होंगी। आज हमने देखा Hindu Marriage का नेचर दिखा है, ठीक है, Hindu Marriage का नेचर क्या है।